Hello friends, this is Rahul. Welcome back to cad stylers SolidWorks tutorial series. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे इस मॉडल की, ठीक है। तो इसकी ड्राइंग्स हमारे पास इस तरह से दे रखी हैं। तो इस मॉडल को हम किस तरह से बनाएंगे, यहाँ पे डायमेंशंस दे रखी है। मेन टास्क रहेगा हमारे पास ये जो ट्रायंगल बना रखा है, यहाँ पे कट दे रखा है, ये वाला जो कट दे रखा है इसको किस तरह से बनाना है, ठीक है। सो आइए देखते हैं इसको किस तरह से बनाना है। तो हमारे पास सबसे पहले यहाँ पे 50 और 88 का एक रेक्टेंगल है, ठीक है। और उसके ऊपर हमारे पास ये दो रेक्टेंगल आ जाएंगे जिनकी डायमेंशंस हमारे पास दे रखी है। सो सबसे पहले हम रेक्टेंगल ले लेंगे। हमारे पास ये डायमेंशन है 88 की और ये डायमेंशन है 50 की। यहाँ पे दो रेक्टेंगल्स आ रहे हैं हमारे पास, एक रेक्टेंगल ये है, एक रेक्टेंगल यहाँ से है। तो इन स्केचेस को आपने फ्री हैंड पे बनाना है। अगर आपने ओरिजिन या इसका रेफरेंस ले लिया तो कहीं ना कहीं आपको कॉन्स्ट्रेंट्स में प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसको फ्री हैंड बनाइए ताकि आप डायमेंशंस देंगे तो इजीली मूव कर जाए। तो 12 एम एम इसकी विड्थ है, 12 एम एम इसकी विड्थ है, और यहाँ से 38 का डिस्टेंस दे रखा है और यहाँ से 28 का। तो ये है आपके पास 12 एम एम और ये भी आपके पास 12 एम एम है। तो यहाँ से डिस्टेंस जो दे रखे है वो कितना दे रखे है, 38, और यहाँ से डिस्टेंस हमारे पास कितना दे रखा है, 28। क्लियर है। सो ये हमारे पास स्केच यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा ना। इसको वन बाय वन एक्सट्रूड करेंगे। सबसे पहले हम इस स्केच को एक्सट्रूड करेंगे, कितना करेंगे, 18 एम एम। तो इसको हम करेंगे 18 एम एम, देन स्प्लिट करेंगे, स्केच अगेन यूज करेंगे, और इस स्केच में हमें जो एक्सट्रूड करना है वो ये एरिया करना है, ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ठीक है। ये वाला सारा रेक्टेंगल जो है एक्सट्रूड हो जाएगा। कितना एम एम टोटल मुझे 56 चाहिए, तो टोटल हाइट इसकी कितनी हो जाएगी, 56 एम एम। ओके कर देंगे। हाँ, इतना तो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अभी हमें ये चीज बनानी है। अब ये चीज बनाने के लिए हमें क्या करना है, पहले एक स्केच यहाँ पे चाहिए और एक स्केच ये वाला चाहिए। तो यहाँ से हम plane लेके चलेंगे। Plane के लिए मुझे यहाँ पे एक स्केच चाहिए, तो इस plane को मैं नॉर्मल करूंगा।
तो बिल्कुल एंड पे हमारा कन्वर्ट एंटिटी हो जाएगा। ये वाली जो एज है हमारी कन्वर्ट एंटिटी हो जाएगी। क्लोज कर देंगे। सो, अगर आप इसकी हाइट भी चेक करना चाहते हैं हाइट भी चेक कर सकते हैं फिफ्टी सिक्स ही आ रही होगी। ठीक है? तो इस तरह से आप ये स्केच बना सकते हैं। नाउ इसके बाद हमारे पास फ्रंट plane पे है। ये देखो फ्रंट plane पे हमारे पास 45 डिग्री पे लाइन लगी है। सो, यहाँ पे क्या करेंगे हम? तो यहाँ से हम क्या करेंगे अभी? 45 डिग्री पे एक लाइन लेंगे। तो यहाँ पे एंगल आ जाएगा आपके पास 45 डिग्री का। नाउ इस लाइन को कन्वर्ट करेंगे और यहाँ से इसको ट्रिम कर देंगे। सो, हमारे पास ये दो लाइंस इंपॉर्टेंट है। इसकी रेफरेंस से हम एक plane लेंगे। तो plane कैसे लेंगे? देखिए फर्स्ट पॉइंट पूछ रहे हैं फर्स्ट पॉइंट मैंने ये लिया सेकंड पॉइंट पूछ रहे हैं सेकंड पॉइंट ये लिया थर्ड पॉइंट ये वाला आ जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास ये plane आ जाएगा। ठीक है? तो यही चीज हमें यहाँ पे चाहिए थी और इस plane पे आप क्या करोगे? स्केच करोगे और यहाँ से आप इसको नॉर्मल कर दोगे। और ना यहाँ पे आप कुछ भी रेक्टेंगल बना लो और यहाँ पे साइज कुछ नहीं है, बस आप एक रेक्टेंगल बना लो और रेक्टेंगल उसी फेस पे बनेगा जितना आपको कट करना है। तो इसको आप सिंपली एक्सट्रूड कट कर दो, डायरेक्शन चेंज कर दो और यहाँ से आप देख सकते हो ये हमारा कट जो है कंप्लीट हो चुका है। देखिए यही कट हमें चाहिए था और यही कट यहाँ पे हमें मिल चुका है। क्लियर है? ये स्केचेस को आप, प्लेन्स को आप हाइड कर सकते हो। इस तरह से आपके पास ये वाला जो है आ जाएगा और इस तरह से आप न्यू plane भी बना सकते हो। Okay so friends I hope आपको ये ड्राइंग अच्छे से समझ में आ गई होगी। कितने सिंपल मेथड से हम एक थ्री पॉइंट लेके एक plane बना सकते हैं और वहां पे स्केचिंग करके जो भी आप टास्क अचीव करना चाहते हैं वो अचीव कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, क्लास यहीं ओवर करते हैं। Keep learning, keep practicing. Thank you so much for watching this video. Thank you so much.